हेलो गाइस, मेरा नाम गायत्री है। आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Gayatri passion hindi में। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाली न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले।
मैं सफ़ेद चना ले लेती हूँ दो कप बाउल में, जिसको मैं रात भर सोक कर लेती हूँ। यहाँ मैंने सोक करने के लिए सफ़ेद चने को रख दिया है, रात भर हो गया है। सफ़ेद चने से पानी को अलग कर लेते हैं। चलिए अब छोले बनाने की सामग्री को रेडी करते हैं। यहाँ मैंने आधा चम्मच जीरा ले लिया है। खड़े मसालों में मैंने लिया है दो इलायची, दो बड़ी इलायची और दो दालचीनी, कटे हुए अदरक, बीस लहसुन की कलियाँ, तेज़पत्ता, चार से पाँच कटी हुई प्याज, सफ़ेद चने, चार कटे हुए टमाटर, हरा धनिया, तीन से चार टीस्पून cooking oil ले लिया है। यहाँ पे मैंने रिफाइंड ऑयल का यूज़ कर रही हूँ। सूखे मसालों में मैंने लिया है डेढ़ चम्मच red chilli powder, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच garam masala. यहाँ पे आधा चम्मच मैंने ब्लैक पेपर ले लिया है। हाफ टी स्पून जीरा powder, half teaspoon turmeric powder, स्वाद अनुसार नमक। यहाँ पर मैं प्याज को
सबसे पहले अदरक, लहसुन टुकड़ों में कटे हुए प्याज को ग्राइंडिंग जार में डाल देते हैं। जार का ढक्कन बंद करके हम इसे ग्राइंड कर लेते हैं। ग्राइंड करते समय पानी का यूज़ नहीं किया है, आप इसे ऐसे यूज़ कर सकते हैं या थोड़ा पानी मिला के स्मूथ पेस्ट बना सकते हैं। टमाटर और प्याज का पेस्ट बना लिया है मैंने। अब चलते हैं तड़का लगाने के प्रोसेस में। यहाँ पर मैंने
तीन से चार टीस्पून रिफाइंड ऑयल का यूज़ किया है। ऑयल गर्म होने के बाद खड़े मसाले ऑयल में डाल दिए हैं। छोले में cooking oil का यूज़ ज़्यादा किया जाता है।
chole puri दिल्ली की फेमस recipe है।
छोले को मैं प्रेशर कुकर में बनाने वाली हूँ, इससे आपका बहुत सारा समय बचेगा। ये बहुत सिंपल तरीका है।
छोले बहुत स्वादिष्ट होते हैं। आप इसे भटूरे, पूरी, चावल, रोटी के साथ स्वाद लेके खा सकते हैं।
जीरा और खड़े मसालों को थोड़ा सा पका लें। जीरा और खड़े मसाले पक गए हैं। अब गैस का फ्लेम धीमा कर दें। यहाँ मैंने गैस का फ्लेम धीमा कर दिया। सूखे मसाले तड़के में ऐड कर देते हैं, जिसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर, डेढ़ चम्मच red chilli powder डाल देते हैं और स्पैचुला से इसको मिक्स कर देते हैं मसालों के साथ। मसालों में प्याज का पेस्ट ऐड कर देते हैं। यहाँ पर मैंने प्याज का पेस्ट ऐड कर दिया। प्याज का पेस्ट थोड़ा पकने पर टमाटर का पेस्ट ऐड कर दिया। मिला दें इसे। टमाटर का पेस्ट मिलाने के बाद ढक्कन को बंद करके हम वापस इसे पका लेंगे ताकि टमाटर का कच्चापन निकल जाए।
पेस्ट में टू टीस्पून धनिया पाउडर डाल देती हूँ, वन टीस्पून जीरा पाउडर, हाफ़ टी स्पून garam masala. अब इसको मिला देते हैं पेस्ट में अच्छे से मसालों को। मसाले पेस्ट में अच्छे से मिक्स हो गए हैं। ढक के दो मिनट और इसको पका लेते हैं। ढक्कन हटाने पर पेस्ट पक के रेडी है। अब इसमें सफ़ेद चने ऐड कर देते हैं। यहाँ पर मैंने सफ़ेद चने ऐड कर दिए हैं। अब इसको मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर देते हैं। गैस का फ्लेम मीडियम रखें। अब इसमें स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देते हैं। मैंने यहाँ पर छोलों को उबाला नहीं है, डायरेक्ट प्रेशर कुकर में मसालों के साथ पकाऊंगी। छोले को मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कर दें। अब हम छोले को थोड़ा सा भून लेंगे मसालों के साथ। प्रेशर कुकर का ढक्कन लगा के बिना सीटी के लो फ्लेम पर इसे पका लेंगे। कुछ मिनट बाद ढक्कन हटाएं। आप देख सकते हैं कि मसालों ने तेल छोड़ दिया है। अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे डेढ़ गिलास। जैसी आपको ग्रेवी चाहिए उसी के अनुसार आप पानी ऐड कर सकते हैं। ग्रेवी थोड़ा ज़्यादा होने पर हम इसे चावल के साथ आराम से खा सकते हैं। मैंने यहाँ पे डेढ़ गिलास पानी यूज़ किया है, आप चाहें तो दो गिलास पानी यूज़ कर सकते हैं। प्रेशर कुकर के ढक्कन को बंद करें सीटी के साथ। पाँच से छः सीटी आने तक इसे पकाएंगे। गैस का फ्लेम लो मीडियम पर रखें। पाँच से छः सीटी हो गई है, अब ढक्कन खोलते हैं। छोले की ग्रेवी ठंडी होने पर और भी ज़्यादा थिक हो जाएगी। यहाँ पर मैं हाफ़ टी स्पून garam masala और हाफ़ टी स्पून chole masala ऐड कर दे रही हूँ। मसालों को अच्छे से मिला लें छोलों में। दो मिनट पकने के बाद हमारा छोला रेडी है। चेक करके भी देख लेते हैं क्योंकि मैंने इसको उबाला नहीं था पहले से। अब इसमें हरा धनिया डाल देते हैं। यहाँ मैंने हरा धनिया डाल दिया है छोलों में। मिक्स कर देते हैं इसको हरे धनिया को छोले में। अब सुपर टेस्टी छोले बनके रेडी हैं। अब चलते हैं पूड़ी बनाने के प्रोसेस में। यहाँ पर मैंने पूड़ी के लिए आटा गूंद के रेडी कर लिया है। इसको 10 से 15 मिनट रेस्ट करने पर रख देते हैं।
आटे के रेस्ट के बाद मैंने सारी पूड़ियों को बेल लिया है, एक प्लेट में लगा दिया है। गैस पर मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है, तेल गरम होने के लिए रख दिया है। आप देख सकते हैं तेल गरम हो गया है। अब पूरी तल लेते हैं। यहाँ मैंने पूरियों को तेल में डाल दिया है। हमारी पूरियाँ बड़े अच्छे से फूल रही हैं। अब ये देखिए हमारी पूरियाँ बड़े अच्छे से फूल गई हैं। अब इसको दोनों तरफ़ बढ़िया से सेंक लेते हैं। पूरियाँ हमारी अच्छे से सेक गई हैं। अब इसको निकाल लेते हैं। इसी तरीके से मैंने पूरियों को सेक के निकाल लिया है। पूरियों को एक प्लेट में लगा दिया है। अब यहाँ हमारी फूली फूली पूड़ियाँ भी रेडी हैं छोले के साथ में। आप देख सकते हैं पूरियों का कलर कितना बढ़िया है। ये सर्व करते हैं छोले पूरी को साथ में। यहाँ पर मैंने सर्व कर लिया है छोले पूरी को। हो वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.